Hello class first students, today I will teach you computer. I will teach you first chapter of this book, that is computer a machine. Computer एक मशीन है। So start the chapter. In this lesson you will learn that what are machines. आप इस चैप्टर में क्या पढ़ेंगे, इस लेसन में पढ़ेंगे कि मशीन क्या है। So let's start the chapter. Look at me यानी मुझे देखो। Do I look somewhat known to you, मुझे देखकर तुम्हें कुछ पता है, मुझे देखकर क्या तुम कुछ जानते हो। I am sure you must have seen me many a time at different place और एट your home. मैं यह श्योर हूँ, मैं यह जानता हूँ कि you must have seen, आप मुझे देखे होंगे मेनी टाइम्स, कई बार, एट डिफरेंट प्लेस, अलग अलग जगहों पर, और एट your home, और अपने घर पर। कैन you guess, क्या तुम अनुमान लगा सकते हो। Who am आई, मैं कौन हूँ। अभी बच्चे बोले यस, हाँ कंप्यूटर हो। तो फिर कंप्यूटर क्या कर रहा है, that is correct, यह सही है। I am a computer, मैं एक कंप्यूटर हूँ। Your new friend in the school, और विद्यालय में आपका एक नया दोस्त भी हूँ। Do you want to know, क्या आप जानना चाहते हैं। मोर अबाउट मी, मेरे बारे में और अधिक आप जानना चाहते हैं। Let us go, चलिए जानते हैं। Turn the page. Join the dots and colour the picture. In dots को ज्वाइन करने हैं और इसे कलर करने हैं। Okay students, do yourself, इसे आप खुद से करेंगे। Friends, you have got a picture of machine. मित्रों, क्या आप जो है मशीन को जानते हैं, मशीन के बारे में जानते हैं। Machine are made a man made things. Machine एक आदमियों द्वारा या मनुष्यों द्वारा बनाया गया सामान है। It is not a simple machine, यह कोई साधारण मशीन नहीं होता। इनफैक्ट, बल्कि it is a unique machine, यह एक आधुनिक मशीन है। आधुनिक मीन्स होता है आजकल या फिर नए ज़माने का मशीन है। इसे हम क्या कहते हैं, कंप्यूटर। इसे हम कंप्यूटर कहते हैं। It works on electricity, और यह किस पर काम करता है, इलेक्ट्रिसिटी मीन्स होता है बिजली पर या विद्युत पर ये अपना काम करता है, यानी कि बिना बिजली की मदद से ये कोई काम नहीं कर सकता है। We found two types of things on the earth. Earth means होता है धरती या पृथ्वी। पृथ्वी पर हम दो तरह के सामान को पाते हैं, एक क्या है नेचुरल थिंग्स है, दूसरा क्या है मैन मेड थिंग्स है। आइए हम जानते हैं नेचुरल थिंग्स क्या है और मैन मेड थिंग्स क्या है। नेचुरल थिंग्स क्या है, देखिए यहाँ पे है things which are not made by man are called natural things. Mostly natural things are living. Look at the following objects. इसका अर्थ यह है थिंग्स यानी सामान, which are not जो नहीं, which are not made जो नहीं बनाए गए हैं, बाय ए मैन मनुष्यों द्वारा, जो सामान मनुष्यों द्वारा नहीं बनाए गए हैं आर कॉल्ड नेचुरल थिंग्स, उन्हें हम नेचुरल थिंग्स कहते हैं। मोस्टली मीन्स होता है अधिकतर या अधिकांशतः। Natural things are living, living means होता है उनके अंदर जीवन होता है, जीवन मीन्स उन्हें सांस लेने की ज़रूरत पड़ती है, उन्हें भोजन की ज़रूरत पड़ती है, उन्हें पानी की ज़रूरत पड़ती है। तो जो नेचुरल थिंग्स होते हैं उनके अंदर जीवन होता है, ज़िंदगी होती है, उन्हें वे सांस लेते हैं, भोजन करते हैं, पानी की ज़रूरत होती है। Look at the following objects, नीचे जो सामान दिए गए हैं उन्हें आप देखिए। बटरफ्लाई, फ्लावर, बर्ड, एलिफेंट, इन सभी को जो है सांस लेने की, पानी की और भोजन की ज़रूरत पड़ती है, तो इन्हें हम नेचुरल थिंग्स कहेंगे। ओके, नेक्स्ट क्या है? मैन मेड थिंग्स, यानी मनुष्यों द्वारा बनाए गए सामान। Things which are not which are created by man are called man made things. Things मतलब होता है सामान, which are created जो बनाए गए हैं बाय मैन आदमियों द्वारा, उन्हें हम क्या कहते हैं? मैन मेड थिंग्स। जो सामान आदमियों द्वारा या मनुष्यों द्वारा बनाए गए हैं उन्हें हम मैन मेड थिंग्स कहते हैं। मोस्टली मीन्स होता है अधिकांशतः या अधिकतर, मैन मेड थिंग्स यानी आदमियों द्वारा मनुष्यों द्वारा बनाए गए सामान को सामान are not living, non living यानी वो ज़्यादा दिन तक नहीं रह सकते, उनके अंदर जीवन नहीं होता, उन्हें ना पानी की ज़रूरत पड़ती है, ना सांस लेने की ज़रूरत पड़ती है, ना भोजन की ज़रूरत पड़ती है। Look at the following objects, नीचे जो सामान दिए गए हैं उन्हें आप देखिए। Books, chair, shoes, shirt. Books को न तो सांस लेने की ज़रूरत है, न तो इसे भोजन की ज़रूरत है और ना ही इसे पानी की ज़रूरत है। तो ये मैन मेड थिंग्स है, इसे मनुष्य द्वारा बनाया गया है, ना कि ये नेचुरल थिंग्स है। ओके, टर्न the page. अब हमें पढ़ना है मशीन्स। मशीन्स क्या है? One day Rohan was going with his mother to electronic bazaar. One day means होता है एक दिन। रोहन मतलब गया था, कहाँ गया था? विथ his mother, अपनी मम्मा के साथ इलेक्ट्रॉनिक बाजार में, यानी बिजली के जो सामान जहाँ मिलते हैं ऐसी दुकान पर वो गया था। Rohan was distracted by the different objects in the electronic bazaar. Rohan वहाँ पे विचलित हो गया था या आश्चर्य हो गया था, कंफ्यूज हो गया था बाय डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स, कई तरह के सामानों को देखकर इन द इलेक्ट्रॉनिक बाजार, उस इलेक्ट्रॉनिक की दुकान पर वो कई तरह के मशीन्स को या सामानों को देखकर वो कंफ्यूज हो गया था। तो अपनी मम्मा से पूछ पड़ता है, hey mom what are these objects called, इन सामानों को हम क्या कहते हैं? तो उसकी मम्मा उसे बताती हैं, these objects are called machine, इन सामानों को हम मशीन कहते हैं। Which make our work easier and faster, जो हमारे काम को आसानी से और तेज़ी से कर देते हैं। Some machines don't need electricity to work, कुछ मशीन्स ऐसे ऐसे होते हैं जिन्हें बिजली की जरूरत, काम करने के लिए बिजली की ज़रूरत नहीं पड़ती, जैसे बाइस्किल, सिलाई machine, hand pump. Bicycle is a machine and moved by foot pedal. Bicycle एक ऐसा मशीन है जो फुट पैडल से चलता है, ठीक है, पैर से चलता है, इसे इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सिलाई machine is a use to switch sorry stitch clothes moved by hands, और सिलाई मशीन कपड़े सिलने के लिए हैंड द्वारा इस्तेमाल किया जाता है, इसे भी बिजली की ज़रूरत नहीं पड़ती है। Hand pump use to get water, hand pump का इस्तेमाल हम पानी प्राप्त करने के लिए करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्या है?
Some machines need electricity to work. कुछ मशीन ऐसे होते हैं जिन्हें इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली की ज़रूरत पड़ती है। सम ऑफ देम उनमें से कुछ यहाँ पर हैं। तो क्या है? A fridge. A fridge keeps your food fresh and cool things. एक, ये एक फ्रिज क्या करता है? सामान को ताज़ा और फ्रेश, ताज़ा और ठंडा रखता है, ठीक है। A television display the motion picture on the screen. Television पे क्या होता है? जो चित्र होता है वो गतिमान होता है, यानी कि चलता एक के बाद एक दूसरा चित्र आता रहता है। A washing machine wash clothes quickly. Washing machine का क्या काम है कि वह कपड़ों को जल्दी धुल देता है। Juicer is use for squeezing juice from fruits. फलों का रस निकालने के लिए हम जूसर का इस्तेमाल करते हैं। A table fan keeps a room cool by constantly moving the air. It is used in homes, office and shops. दुकानों में, घरों में और ऑफिस में टेबल फैन का इस्तेमाल किया जाता है रूम को ठंडा करने के लिए। सो, कुछ ऐसे ये सब ऐसे सामान हैं जिन्हें इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत पड़ती है, बिना इलेक्ट्रिक के ये काम नहीं कर सकते। आगे क्या है? Suddenly Rohan went near the computer to have the closer look. Suddenly means होता है अचानक, रोहन वेंट, रोहन जाता है, कहाँ जाता है? कंप्यूटर के एकदम नज़दीक जाता है। ही सा the that, वह क्या देखता है? A mouse was using a machine. एक चूहा जो है इस मशीन को इस्तेमाल कर रहा है। तो वह पूछ पड़ता है, हे who are you, तुम कौन हो? What are you doing with this machine, और तुम इस मशीन के साथ क्या कर रहे हो? तो चूहा क्या बोलता है? आई मौसी, मैं एक चूहा हूँ। I help to operate this machine computer. I help to operate this machine computer, और मैं इस मशीन कंप्यूटर मशीन को चलाने में मदद कर रहा हूँ। कम तो फिर वो रोहन कह रहा है computer, what is computer, computer क्या है? तो फिर चूहा बताता है एक computer is a machine, computer एक मशीन है। It helps me, यह हमारी मदद करता है टू do many things, और बहुत सी चीज़ों में यह हमारी मदद करता, करता है। It runs to, it runs on electricity, और यह बिजली से काम करता है। उसके बाद क्या होता है? Rohan asked to his mother for buying the computer. Rohan जो अपनी मम्मा से पूछता है, किस लिए पूछता है? For buying a computer, computer खरीदने के लिए अपनी मम्मी से पूछता है। एंड he brought, और वह खरीद देती हैं कंप्यूटर इन his home, और वह अपने घर में कंप्यूटर खरीद कर ले आती हैं। Okay students, your chapter has finished. And हमने इस चैप्टर में क्या पढ़ा एक बार देख लेते हैं। Machine makes our work easy and faster. Machine हमारे काम को आसानी से और जल्दी से कर देते हैं। Most of machine need electricity to work. बहुत सारे मशीन को बिजली की ज़रूरत पड़ती है काम करने के लिए। A computer is also a machine. Computer खुद एक मशीन है। A computer helps us to do many things, और कंप्यूटर की सहायता से हम बहुत कुछ कर सकते हैं। Okay student, Exercise I will complete you next time and uh, you will read this chapter again. Thank you.